वर्तमान में हम कक्षा दसवीं का रिजल्ट तैयार कर रहे हैं, तो आज हम चर्चा करेंगे कि रिजल्ट तैयार करने में हम आखिर कौन-कौन सी सावधानियाँ रखें जिससे हमारा रिजल्ट त्रुटि रहित रहे। अब इसमें पहली सावधानी हमें रखना है OMR शीट में अंकों को दर्ज करने संबंधी। जैसा कि माध्यमिक शिक्षा मंडल के निर्देशानुसार इस सत्र कक्षा दसवीं के छात्रों का रिजल्ट तीन परीक्षाओं के मूल्यांकन के आधार पर तैयार किया जा रहा है और इन मूल्यांकनों में अलग-अलग अधिभार निर्धारित किए गए हैं, जैसे अर्धवार्षिक परीक्षा या प्री टेस्ट, इसमें 50% अधिभार है, वहीं यूनिट टेस्ट में 30% अधिभार है और आंतरिक मूल्यांकन में 20%। इन तीनों अधिभारों का योग करके हमें छात्रों ने 100 अंकों में से कितने अंक प्राप्त किया है वो यहाँ पर निर्धारित कर लेना है और इसके उपरांत प्रोराटा के आधार पर 20 अंकों में छात्रों के प्राप्तांकों को हमें कन्वर्ट करना होगा। अब प्राप्तांक हमें प्राप्त हो चुके हैं छात्रों के। अब इन प्राप्तांकों के आप देख सकते हैं कि विषयवार यहाँ पर 20 अंकों में छात्र कितने अंक प्राप्त करेंगे वो यहाँ पर निर्धारित हो चुका है। अब इन अंकों को हमें OMR शीट में फिल करना है। अब जैसे आप देख सकते हैं कि छह विषय यहाँ पर लिखे हुए हैं, इन सभी छह विषयों के जो अंक हैं हमें OMR शीट में दर्ज करना है। अब हम बात करें OMR शीट की, इसमें दो प्रकार की सीट है, पहली है आंतरिक मूल्यांकन की और दूसरी प्रैक्टिकल की सीट। अब आंतरिक मूल्यांकन की जो सीट है इसमें छात्र का रोल नंबर लिखा हुआ है और पांच विषयों के कोड लिखे हुए हैं। अब इन पांच विषयों में छात्र ने जो अंक प्राप्त किए हैं उन्हें 20 अंकों के आधार पर आपको यहाँ पर लिख देना है और गोलों को काला कर देना है। अब छठवां विषय, इसके लिए प्रैक्टिकल की जो सीट हमें प्राप्त हुई है इसमें हमें अंक फिल करना है। यहाँ पर जो सावधानी हमें रखना है, जैसे हम विज्ञान की बात करें तो विज्ञान प्रैक्टिकल के अंक इसमें आपको दर्ज नहीं करना है। इसमें छात्र के वार्षिक मूल्यांकन के जो अंक हैं वो हमें दर्ज करना है, वो भी 20 अंकों के आधार पर जो हमने कन्वर्ट किया है प्रोराटा के आधार पर, उन अंकों को हमें यहाँ पर दर्ज करना है। तो पहली सावधानी हमें यहाँ पर रखना है कि जो प्रैक्टिकल की सीट है इसमें वार्षिक मूल्यांकनों के अंक हमें दर्ज करना है। इस सत्र प्रैक्टिकल परीक्षाएं नहीं होंगी और प्रैक्टिकल परीक्षाओं के अंक हमें सीट में दर्ज नहीं करना है। इस सीट में जो भी प्रैक्टिकल की आपकी सीट है इसमें आपको वार्षिक मूल्यांकन के, छात्र के वार्षिक मूल्यांकन के अंक ही दर्ज करना है, वो भी 20 अंकों के आधार पर। इसमें दूसरी सावधानी जो हमें रखना है, इसके लिए काफी सारे शिक्षकों के प्रश्न आए थे और वो था बैंच मार्क से संबंधित। जैसा कि माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा हमारी संस्था के लिए बैंच मार्क निर्धारित कर दिया गया है। अब इसमें जैसे हम देखेंगे कि जो हमने रिजल्ट तैयार किया, जैसे हम बात करें अर्धवार्षिक परीक्षा, यूनिट टेस्ट और आंतरिक मूल्यांकन, तीन प्रकार के मूल्यांकनों का जो अंक है हम इस सीट में दर्ज करते हैं।
अब अर्धवार्षिक परीक्षा और यूनिट टेस्ट, इसमें छात्रों ने जो अंक प्राप्त किए हैं वो एक्चुअल अंक आपको इसमें दर्ज करना है। ऐसा नहीं कि बैंच मार्क से अधिक यदि आपका प्रतिशत आ रहा है तब आप इसमें अंक कम कर दो, क्योंकि छात्र ने जो एक्चुअल अंक प्राप्त किए हैं वही आपको यहाँ पर दर्ज करना होगा। हाँ, इसमें इतना कर सकते हैं कि जो आंतरिक मूल्यांकन में प्राप्तांक हमने दिए हैं छात्रों को, इन अंकों को हम कम कर सकते हैं जिससे हमारा बैंच मार्क जो है मैनेज हो जाए। लेकिन यदि इन अंकों को कम करने के उपरांत भी बैंच मार्क से अधिक आपका जो परसेंटेज है वो आ रहा है, तब इसे ऐसे ही हमें रहने देना है। इन अंकों में किसी भी प्रकार की हमें कमी नहीं करना है। जो एक्चुअल अंक छात्र ने प्राप्त किए हैं वही एक्चुअल अंक हमें यहाँ पर दर्ज कर देना है। ऐसी परिस्थिति में माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा निर्धारित मापदंड के अनुसार आपकी शाला का परीक्षा परिणाम तैयार कर दिया जाएगा। तीसरी जो सावधानी इसमें हमें रखना है वो है सीट्स में अंकों को दर्ज करते समय। जैसे कि आप देखेंगे कि OMR सीट हमें प्राप्त हुई है, सिंगल सीट है, तो इसमें जब आप अंकों को दर्ज करें तो इसकी फ़ोटोकॉपी आप पहले करवा लें और फोटोकॉपी में एक बार अंकों को दर्ज कर लें और इसका अच्छे से मिलान कर लें। इसके उपरांत जो ओरिजिनल OMR सीट है इसमें आप अंकों को दर्ज कर दें, इससे त्रुटि होने की संभावनाएं बहुत कम हो जाएंगी। साथ ही OMR सीट की जो फोटोकॉपी है जिसमें पहले हम अंकों को दर्ज करके देखेंगे वो हमारी ऑफिस कॉपी बन जाएगी। तो अंत में इसमें बताना चाहेंगे कि आपको प्रैक्टिकल की जो OMR सीट प्राप्त हुई है, जल्दबाजी में आप इसमें प्रैक्टिकल के अंक दर्ज नहीं करें, क्योंकि इस वर्ष प्रायोगिक परीक्षाएं आयोजित नहीं की गई हैं तो प्रैक्टिकल के अंक दर्ज नहीं होंगे। इसमें छात्रों के वार्षिक मूल्यांकन के अंक आपको दर्ज करना है। तो ये थी कक्षा दसवीं का रिजल्ट तैयार करते समय रखने वाली सावधानियों के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.